Hi guys, welcome back to today's video. This is Sonia and you are watching Sovix Vlog. तो last video में मैंने आपसे बात की थी कि अगर आप Australia के लिए अपनी PR डालना चाहते हैं तो उसके लिए आप eligible हैं या नहीं ये points जो है वो आप कैसे calculate करेंगे क्योंकि Australia में point system होता है और आपको certain benchmark को cross करना होता है PR डालने के लिए अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो link नीचे description box में है आप वो चेक कर सकते हैं और आज की जो वीडियो है वो वीडियो है next step यानि की skill assessment तो देखिए अगर आपको PR डालनी है तो सबसे पहले आपको चाहिए होता है skill assessment skill assessment के बिना आप expression of interest नहीं डाल सकते हैं तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी की skill assessment होता क्या है क्यों हमें इसकी जरूरत होती है और कौन है जो ये skill assessment करता है और किस-किस वीजा के लिए आपको skill assessment की जरूरत होती है तो इन सारे topics को आज की वीडियो में मैं cover करने वाली हूँ तो ध्यान से देखिए वीडियो को ताकि आप चेक कर सकें कि आपका जो skills है, आपकी जो degree है, वो किस category के अंदर आती है, कौन सी authority है जो आपको skill assessment देगी तो start करते हैं आज की वीडियो, तो सबसे पहले बात करते हैं कि यह skill assessment actually यह क्या होता है और कौन है जो यह skill assessment करता है, तो जो skill assessment होता है, वो issue किया जाता है, एक skill assessing authority के दुरूँ और यह जो organization होती है, यह check करती है कि आपकी जो skills है, वो उन standards को match करती है या नहीं, जो उन्होंने already set किये हुए है, उस relevant occupation के लिए तो वो यह check करती है कि आपने जो भी study की है, आपकी जो भी skills है, वो उन्हें match करती है या नहीं, और जब हम skill assessment करवाते हैं, तो usually यह skill assessment होता है, वो 3 साल के लिए valid होता है, बट still जब आपको आपका skill assessment मिल जाता है, तो उसमें आपको date जो है, check कर लेनी चाहिए कि कुछ date अग आपको चाहिए, अगर employer sponsored visa है, तो उस case में भी आपको skill assessment करवाना पड़ेगा, आपको skill assessment करवाना पड़ेगा, अगर जो आपकी visa category है, वो general skilled migration category के visa है, तो उनके लिए भी skill assessment जो है, वो ज़रूरी होता है, मैं आपको आगे पूरी website का link बताऊंगी, और उसमें already सारी details mention है, ज जो details देखी हम लोगों ने check की थी, जब हमने अपना skill assessment करवाया था, तो वो सारा process जो website का link है, और कैसे कैसे आपको step by step जाना है, वो सारी चीज़ें मैं आपको already website पे दिखाऊंगी, ताकि अगर आप लोग check करना चाहते हैं, तो आप उसमें से correct exact information ले सकते हैं, because guys देखें, मैं, मैंने पहरी भी बताया कि मैं कोई agent नहीं हूं, but yes, हमने वो process जो है, वो follow किया है, और now we pass that process, हमने already सब कुछ clear कर लिया है, तो इसलिए मैं ये सारी information आप लोग के साथ share कर रही हूं, skill assessment का जो process है, यानि कि जो time frame है, देखें, वो depend करता है कि आप किस authority के through, अपना skill assessment authorities है, जैसे कि engineer Australia है, या फिर witnesses है, बहुत सारी है, तो वो list pick में आपको बताऊंगी, कि कौन-कौन सी authorities है, और आपका जो skill है, आपकी जो degree है, आपका जो work experience है, वो आप किस authority के through, assess करवा सकते हैं, but usually जो time लगता है न, वो 10 दिन से लेकर के 12 वीक तक का time frame है, और इसमें क्या है आप fast track भी होता है, तो अगर आप fast track के through जाते हैं, तो आपको additional कुछ fee pay करनी पड़ती है, लेकिन उस case में क्या होता है, कि 20 days के अंदर अंदर वो लोग आपका जो degree है, आपकी जो skill है, उसको assess कर देते हैं, if you are eligible और आपका जो सारे documentation है, वो proper है उस case, skill assessment आप दो तरह से करव सकते हैं, आप चाहें तो सिर्फ अपनी degree या अपनी qualification को assess करवा सकते हैं, एक आपका वो way है, और जो दूसरा way है, वो यह है कि आप अपना experience प्लस अपनी qualification दोनों को assess करवा सकते हैं, तो इसके लिए आपको accordingly ही document submit करने पड़ते हैं, देखिए अगर आप experience के साथ assess करवाना तो आपको experience से related सारे document देने पड़ेंगे, यानि कि आपका offer letter, आपकी pay slip, आपका bank statement जिसमें आपकी salary transfer होती है, यह सारे document submit करने होते हैं, और अगर अपनी आप qualification को assess करवा रहे हैं, तो qualification से related आपकी जितनी भी transcript है, degrees है, mark sheets हैं, वो सब आपको submit करने होती हैं, वो सब आपको submit क के बारे में, अब मैं आपको website के through दिखाती हूँ, उसमें सारे information step by step है, और आप अपने level पर उसको अच्छे से check कर सकते हैं, तो आईए मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह से आप skill assessment की सारे information ले सकते हैं, So guys, यह है immigration की website, Australia immigration की, तो आप इसमें देख सकते हैं कि skill assessment के लिए आपको क्या-क्या चाहिए, तो सबसे पहले आप देखिए, यहाँ पर visa categories mention है, कि आपको किस-किस category के लिए skill assessment की ज़रूरत होगी, तो जो first category है, वो general skilled migration visas हैं, तो देखिए, उसमें clearly mention है कि आपको 189, 190, 489 औ 491 के लिए skill assessment कराना होगा, आप particular visa पे click करके check कर सकते हैं कि आपको कौन सा suitable skill assessment कराना है, उसके बाद next category आगई employer sponsored visa, तो उस category में लिखा हुआ है 186 and 187, तो जैसा मैंने बताया आप check कर लीजिए कि आपको किस तरह का skill assessment कराना होता है, अगर किसी में कुछ conditions हैं, तो वो आप check क करार सकते हैं कि आप किस category के visa के लिए skill assessment करार हैं, और temporary skilled shorted visas के लिए भी कभी skill assessment की ज़रूत परती है, तो वो भी यहां पर mention है, तो यह information actually अगर आप website से check करेंगे particularly, तो आपको सही information मिलेगी, तो इसलिए मैंने आपको यह link बताया है, क्योंकि जब हम करवा रहे थे तो हमने भी actually यही check किया था, कि हमें correct information मिले, and then आप देखिए कि जो मैंने बताया था कि कुछ skill assessing authorities होती है, जो आपकी skills को assess करती है, तो यहां पर आप देखिए 42 authorities mention है, तो आप इसमें देख सकते हैं कि आपका जो भी skill है, जो भी आपकी degree है, IT है, engineering है, या कोई trade से related है, तो उस degree को ज listed authorities वो यहां पर mention है, तो यह एक next point हो गया, उसके बाद move on करते हैं, next point पर, तो देखिए जैसे हम लोगों ने जो करवाया था skill, वो engineer Australia के थूर करवाया था, तो यह engineer Australia की website है, यहां पर अगर आप जाएंगे for migrants, तो आपको particular detail मिलेगी, फिर आप जाएए migration pathway पे, जो लिखा migration skill assessment, जब आप यहां क्लिक करेंगे, तो आपको पता चलेगा कि आपको कौन-कौन से steps follow करने हैं, आपकी skill को assess कराने के लिए, तो इसमें देखिए 6 step mention है, check your qualification, और 4 engineering occupation है, आप उनमें देख सकते हैं, कि आपकी डिगरी की category के अंदर आती है, then आप pathway choose कीजिए, अपनी application prepare कीज जो है, वो कौन सी है, आपने Australia से की है, या फिर Australia में तीन accord है actually, आपका Washington Accord से है, Sydney Accord से है, या फिर Dublin Accord से है, इनमें से अगर आती है, तो देखिए skill assessment का pathway different है, और अगर इनमें से नहीं है, तो pathway जो है, वो थोड़ा सा different आता है, फिर जैसा मैंने बताया कि occupational category आपको check करनी है Engineering की कौन सी है, तो चार categories इसमें mention है, professional engineering है, या engineering technologist है, engineering associate, या फिर engineering manager, हम लोगों की professional engineering के through हम लोगों ने कराया था, हमारी जो category थी वो यह थी, and then देखिए दो pathways हैं इसके, जैसे मैंने बताया कि आप किसी accord में आते हैं, या फिर आपकी qualification or Australian qualification है, तो pathway आपका different है, और नहीं, अगर ऐसा नहीं है, तो फिर आपको चूज करना पड़ेगा, competency demonstration report assessment pathway, CDR, हम लोग भी CDR pathway के through ही गए थे, हमने उसी के through अपनी जो degree है, वो assess करवाई थी, तो next point पर आते हैं, फिर कि आपको जो application है, वो कैसे prepare करनी है, तो देखिए, इसमें clearly लिखा हुआ है कि आपको English language की requirement ह और यहाँ पर एक booklet है, MSA booklet, Migrant Skill Assessment booklet, actually यह PDF है, तो इस booklet के अंदर आपको सारी information मिलेगी कि आपको assessment के लिए क्या-क्या requirement है, आपको कौन-कौन से documents देने हैं, तो यह booklet बहुत important है, तो application करने से पहले इस booklet को बहुत अच्छे से आप लोग read कीज़ेगा, तो देखिए, सबसे पह TOEFL दे सकते हैं, या PTE, और जो minimum requirement है, वो भी band जो है, वो इसमें mention है, अगर आप IELTS करते हैं, तो आपको 6E चाहिए, अगर आप PTE पे जाते हैं, तो आपको 50E चाहिए, तो यह minimum requirement है, और इसमें mention है, कि आपको general जाना है, या academic करना है, फिर आप चूज कर सकते हैं, कि आपक किस type का assessment है, जैसे मैंने बताया था, आपको CDR के थ्रू जाना है, या आप की qualification, Australian qualification है, या फिर आपकी जो qualification है, किसी accord के अंदर आती है, तो वो भी इसमें mention है, कि आपको किस type के लिए क्या करना पड़ेगा, नाओ देखिए, अगर आप CDR pathway के थ्रू जाते हैं, तो आपको कि name वगरे change हुआ है, तो उसका document देना पड़ेगा, आपको आपका passport size का photograph देना होगा, CV और resume में इसकी जरुत पड़ेगी, and English language का जो आपने test दिया है, कोई सा भी जो भी आपने दिया, उसका evidence आपको देना पड़ेगा, और अपनी qualification की colored copies देनी होंगी, अगर आपको workax है, त जो है एक बहुत important document है actually, इसमें आपको तीन career episodes लिखने होते हैं, और ये एक major role play करता है आपके skill assessment के लिए, तो इसलिए मैं इसके लिए एक separate video बनाने वाली हुए actually, क्योंकि अपने आप में बहुत ही लंदी topic है, now एक बहुत important point कि आपको पता किसे चलेगा, कि आपके degree को कौ ये होता है ANZESCO code, ANZESCO is basically Australian and New Zealand Standard Classification of Occupation, तो आप अपने degree डालिए इसके अंदर जो भी आपकी qualification है, जैसे हम लोगों का biomedical engineering था, तो हमने वो type किया, तो हमें कुछ list out मिले थे, दो list out मिले थे, and then उस पे हमारा engineering professional था, तो हमने उस पे click किया, तो वो आपको बताएगा कि आपकी occupations जो है, वो आ सकते हैं engineering के अंदर, तो ये different different देखिए हमें occupation मिले, तो इसमें से हमारा जो था, वो था biomedical engineering, तो हमें हमारा जो code मिला था, वो मिला था 233913, नाव इस code के अंदर आपको लिखा हुआ है कि आपका skill level 1 है, और specification dimension है, फिर आप Google पर simply ये code डालिए, ANZESCO वाला, तो वो आपको बताएगा कि कौन सी authority आपकी degree को assess करने वाली है, तो देखें जब हमने इसको डाला, तो हमारे यहाँ पर लिखा हुआ, clearly आ गया कि skill assessment authority is engineers Australia, तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं कि उन 42 authorities में से आपकी particular qualification को, आपकी particular degree को कौन सी authority जो है, वो assess करने वाली है, and then आप particular उस authority के website पे जाएगे, and then आप चेक कर सकते हैं कि आपको क्या further documentation की ज़रूत पड़ेगी, तो इंजिनियर ऑस्ट्रेलिया की fee के बारे में मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि हम उसी पातफे से गए थे, इंजिनियर ऑस्ट्रेलिया से, तो देखें, fee भी कुछ depend करती है, के लिए जो है, वो fee अलग है, CDR assessment pathway की, जो fee mention है, वो mention है, 1320 Australian dollar, तो देखें, आप इस booklet में check कर सकते हैं, आप जिस भी year में apply कर रहे हैं, अगर कोई fee change हूई है, तो यहाँ पर mention होगी, और अगर आप fast track process के थ्रू जाते हैं, तो फिलाल अभी 30 June 2023 तक, कुछ offer हैं, जिसमें आ fast track की fee है, वो इसमें लिखी हुई है, फिलाल है 346.50 Australian dollar, अब आपको बताती हूँ कि आपको apply कैसे करना है, तो जैसे हमने engineer Australia के थ्रू किया था, तो हम गए engineering Australia के website पर, then आपको create करना पड़ेगा अपना account, तो account create करने के लिए simple information है, name, date of birth, आपकी country, आपका contact number, और आपका account create ह हो जाएगा, account create होने के बाद, आप जाएए, यहाँ पर देखे लिखा है, applied for skill assessment for migration purpose, जब आप इस पर click करेंगे, तो आपका application का process start हो जाएगा, and then you have to attach all the relevant document, follow the process, and it's done for you. So guys, that's all for today's video, I hope आपको video अच्छी लगी होगी, और यह information आपके लिए helpful रही होगी, next video मैं बनाऊंगी career episode जो है, वो कैसे लिखा जाता है, क्योंकि skill assessment के लिए, वो एक बहुत बहुत important चीज है, और वो अपने आप में actually एक बहुत lengthy topic है, क्योंकि सारी information आपको अगर खुद ल दिखा था, और time to time हमें जो case officers थे, उनसे reply भी आया था, तो हमने कुछ correction करके भी भी भीजे थे, तो इसलिए next video में मैं पूरा आपको detail में बताऊंगी, कि अगर आप अपना career episode लिख रहे हैं, तो आपको किन बातों का धिहान रखना चाहिए, और कैसे आपको career episode लिखना चा